हेलो गाइज में नहीं नमन और आप देख रहे हैं एंड्रो आयट राज के अपने इस वीडियो में आपके लेकिया हूं रेड्मी के 20 परो डिवाइस के कुछ कमाल के पीचर्स और कुछ कमाल के दिपसन ट्रिक्स तो यहां पर Redmi K20 Pro device में आपको काफी लाजबा फीचर्स देखने को मिल जाते हैं तो आप इस वीडियो में अंट तक बने रही है अगर आपको जानना है वही Redmi K20 Pro के कुछ कमाल की tips and tricks कुछ कमाल के hidden features कुछ धांसू अले features तो इह आप यूज़ करके काफी कमाल की चीज़ें कर सकते हैं तो यहां पर सबसे पहले में आपको बता दो को भी या यह Snapdragon 855 के साथ आता है जैसे कि आपको पता होगा लेकिन यहां पर एक फीचर आपको मिल जाता है जिसमें कि आप Wi-Fi और Hotspot को एक साथ यूज़ कर सकते हैं जैसे कि देख सकते हैं Wi-Fi On है Wi-Fi से Connected है मेरे यह और वहीं पर अगर मैं Hotspot Create करता हूँ तो Hotspot भी Create हो जाता है यह feature आपने Poco F1 डिवाइस में भी देखा होगा तो यहां पर देख सकते हैं Brightness Level, Reading Mode यह सब चीज़े तो आप चीज़े तो आप चीज़े तो आप चीज़े कर सकते हैं Contrast and Colors यह सब चीज़े भी आप चीज़े कर सकते हैं लेकिन यहां पर आपको मिल जाता है Anti-Flickr Mode यह काफी कमाल का फिचर लगा मेरे को यहां पर आपी वीडियो शूट कर रहा हूं तो देख सकते हैं कि यहां पर मेरी स्क्रीन पर कोई भी फ्लिकर देखने को नहीं मिलता और जैसी मैं इसे डिशेबल करता हूं देख सकते हैं स्क्रीन पर फ्लिकर देखने को मिलता है वो थोड़ा सा आपको कम अच्छी दिखेगी लेकिन ओवराल ये आपकी आँखों कोई नुक्सा नहीं देगा और वीडियो जगर आज शूट करते हैं तो ये मोड मस्ट आप आप आउन करके ही रखे साथ में यहाँ पर आपको डार्क मोड भी देखने को मिल जाता है जैसे क आपको बता होगा कि यहाँ पर एमलेट डिस्पेय मिल जाता है जैसे हमने डाक मोड इनेबल किया यहाँ पर शिस्टम वाइड तो नहीं लेकिन बहुत सारे एक्ट में डाक मोड इनेबल हो चुका है यह शौमी की तरफ से आने वाला फीचर है जो देख सकते हैं जो ब्लैक पर शिचल कर सकते हैं और थोड़ी बहुत बैटरी भी सेव कर सकते हैं साथ में अगर रात की डाइम पर यूज करने फोन को तो यह फीचर मश्ट आपको ट्राइग करना चाहिए क्योंकि आपको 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 कम रोशनी पड़ती है और यहीं पर आपको एम बैटरी वाला पोशन रहे गा स्कृं का फूरी तरह से पिक्सेल्स अपने अपको बंद कर लेते हैं और जो पार्ट में यहां पर तो अभी यहां पर कुछ इस टाइप की स्टाइल में आपको मिल जाएंगी यह चीजें तो यह आल्वेज ओन डिस्प्ले आप यहां पे लगा सकते हैं काफी सही लगता है देख सते हैं ऑल्वेज ओन डिस्प्ले यह इसी तरह से आपके स्क्रीन रहेगी कभी भी तो कभी कर सकते हैं और साथ में यहां पर टेक्स्टाइज को स्मॉल कर सकते हैं या बड़ा चोड़ा जो भी करना है आपको वो कर सकते हैं उसके बाद यह फिटर मिल जाता है डबल टैप स्कीन टू वेक वाला तो इसी नेबल करे रहेंगे और जैसे आपका डिवाइस लॉग है तो क्या है कि जब आपका डिवाइस लॉग होता है टेबल पे ऐसे रखा होता है और फोन को जैसी ही आप पिक करेंगे तो आपका डिवाइस लाइट अप हो जाएगा और वहां पे डिस्प्ले आपको दिख जाएगी और अब अगर हम चलते हैं लॉग सीन पास्वर्ड वाले सबसे पहले हम चलते हैं मैंनेज फिंगर पिंट वाले उप्शन पर लेकिन यहां पे आपको कुछ अच्छे फीचर भी देखने मिल जाते हैं तो आपने देखा होगा कि जब आपने डिवाइस को अनलॉक करते हैं तो कुछ इस तरह से अनिमेशन बनता है तो यह वाला अनि यहां पर स्क्रीन पर दिखेगा तो यह भी काफी बढ़िया फिचर लगा इसे भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं और इसी किनी से आपको एक ऑप्शन मिल जाता है शो फिंगर्पिंट आइकन वेन दा स्क्रीन इस ओफ तो इसे अगर आप डिसेबल कर देते हैं तो स्क्रीन कूल फीचर लगा मेरे को तो जैसे आपके डिवाइस में फिंगर्पिंट इनेबल है तो इसी अगर आप फिंगर्पिंट शॉटकट वाले ऑप्शन को इनेबल करते हैं तो उसके बाद कुछ शॉटकट को आप एक्सेस कर सकते हैं उसके लिए क्या करना होगा सिंप्ली डि इस तो इसके अधर बेरीश इनेबल हो जाता है तो इस वाले और साथ में आपको लाग स्कीन for notification को अप्शन में लाता है तो इसे वी विल कर सकते हैं। इसे आप एडवांस सेटिंग को उप्शन मिल याता है इसके अंदर आप जाके लाग्स्रीन का क्लॉक फॉर्म इक्स कर है तो यहां से कस्टमाइज कर सकते है और साथ ही यहीं एक हीlights और बाद फrat concerned यहीं बड़ते हैं नोडिफिकशन और मिल जाता है तो स्कीए इस्छान करो पांकल पूआGe के आइकन देखने को नहीं मिलेंगे जो स्टेटस बाहर है आपका वो एकदम खाली मिलेगा तो इसे आप इनेबल करके रख सकते हैं डिसेबल आपकी परस्नल प्रेफरेंस पर डिपेंड करता है शोर कनेक्शन स्पीड यानि कि अदर आपको रियल टाइम नेटवर्क स्पीड आपको इसे ही नेवल करके और साथ में यहां पे बैटरी इंडिकेटर में आप परसंट्रेज शो कर सकते हैं अगर आपको परसंटेज में देखने में अच्छी लगती है तो बैटरी पस नियांपे शो होता रहेगा और अगर हम चलते हैं इसके फुल स्क्रीन डिस्प्ले म तो जैसे कि आपको पता होगा कि यहां पर आप चूज कर सकते हैं वहीं आपको Navigation Keys यूज करनी है या फिर आपको Full Screen Justice यूज करने हैं तो मैं personally Full Screen Justice को यूज करता हूँ और यहां पर भी कुछ options आपको देखने को मिल जाते हैं इसे भी Enable या Disable कर सकते हैं तो simply आप यहां से swipe up करेंगे तो आप Home पे चले जाएंगे और अगर आप swipe up करेंगे तो आप Recent menu पे चले जाएंगे और अगर आप इसी एप के अंदर हैं तो चाहे लेट से चाहे राइट से swipe करेंगे तो आप Back में चले जाएंगे और साथ में अगर आप Go back to previous app वाल option इनेबल क कर रखेंगे उसके बाद ऐसे swipe plus hold करेंगे तो प्रीवियस वाली एप पे चले जाएंगे बहुत ही असानी से तो यह फीचर मैं यूज करता हूं मुझे काफी सही लगता है और यहां पर हम चलते हैं इसकी additional settings के अंदर तो यहां पर आपको काफी लाजवा फीचर देखने को साउंड भी आता था तो वह कैसे बंद होगा तो आप यहां से इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं या फिर कस्टमाइज कर सकते हैं देख सकते हैं कि यहां पर विजवल एफेक्ट का उप्शन मिल जाता है साउंड का उप्शन मिल जाता है यानि कि जो लाइट जलती है आपके इसे पहले वह दिखा जेता हूं आपको देख सकते हैं कि अगर कैमरा में गया मैं और देख सकते हैं आप राइट जली और sound भी आया फिर से लाय जली sound भी आया तो अगर आप इसे तो उसके बाद जो हम जाएंगे ना तो साउंड आया ना तो लाइट जली तो इस चीज को आप आप और कस्टमाइज भी कर सकते हैं अब इसे आउन कर जेते हैं क्योंकि मेरे को मज़ा आता है तो अर साथ में आप यह आपको नोडिफिकेशन लाइट का ओप्शन भी मिल जात जब आप फोन ऐसे रहेंगे लेकिन फिर भी यहां पर इस यह उक्षिन मिल जाता है तो इसे आप इने बेले डिसेबल कर सकते हैं जैसे भी आपको अच्छा लगे और जैसे कि आपको पता होगा कि मियोग के अंदर आपको डूलास का फीचर मिल जाता है तो भी यह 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 और बताना चाहूंगा जैसे आपको पता होगा कि यह डिवाइस सपोर्ट करता है डूल जी पिस को डूल फ्रीक्वेंसी जी पिस को यह सपोर्ट करता है तो बेसिकली इसमें आपको थोड़ा और एक्यूरेट लोकेशन देखने को मिलेगी तो एक्श्यली यह मुल्टिपल प्रिक्वेंसी को यूज करता है आपकी GPS लोकेशन डेटमाइन करने के लिए पता करने के लिए यह पहले से कहीं जादा एक्वेटली काम करेगा आपके फोन में तो इसे भी आप यूज कर सकते हैं वैसे आगर आप जीपेस यूज करेंगे तो यह बाइडिफोर्ट डूल जी साथ यहां पर आपको बहुत सभ्रूबी तरीके स्वेड़ हैप जाये ऐन की कमिनिकेशन में आपको और सेवके सासटेंगे ख्यांगे मीश RAW सब गिसरां पिसा काफि पॉचल जाविए अब कर सकते हैं कि सेटिंग्स में यहां से आप डाक्मोड ड़गे कर सकते हैं आप इसके लेआउट को कस्टमाइज कर सकते हैं और साथ में नोटिफिकेशन बैजिस किस तरह के चहिए वह यहां से कस्टमाइज कर सकते हैं और डाबल टैप to lock स्कीन वाल ऑप्शन भी मिल जाता है तो इसी भी आप इनेवल करके और स्कीन पर रहते हुए कहीं भी डबल डैप करेंगे तो स्कीन आपकी लॉक्ट हो जाएगी और इस डिवाइस में आपको को ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग को फीचर बाइडिफॉल मिल जाता है इसके लिए कोई भी थर्ड पार्टी आप यूश करने के जरुद नहीं पड़ेगी आपको इसके लिए सिंप्ली आपको डायर रैप में जाना है उसके बाद देख सकते हैं कॉल रिकॉर्डिंग को प्रणिग बिकॉर्ड और इसके बोड़ें के इक जाना हे अनग और यते बढ़ा पी आपके लिए साइलेंट करेंक जब किसी गघर यहां पर प्ड फीक में बढ़ झाखे तो ऐसे पर पढ़ सब्सक्राइब से Remote कि घ्याप के अधि Cow mi के सचरा means कर सकते हैं तो इस व्हान पर एक्सेयस्ड कर सकते हैं को यहां पर आप स्टमाइब कर सकते हैं जैसिक कर आप को कोई कॉल आती है गेमिंग के दौरान तो वो उस टाइम पे आटोमेटिकली हैंस प्री मोड पे चली जाएगी जैसी पिक करेंगे तो गेम में आपको कोई इशू नहीं आएगा और गेम के दौरान कोई अगर नोटिफिकेशन भी आती है तो वो भी आप यहां से कंट्रोल कर सकते हैं तो ज्यादा ज्यादा पावर आपके गेमिंग को देता है आपके गेम को देता है तो आपका गेमिंग एक्स्पेंस काफी बढ़िया हो जाता है अगर हम चलते हैं यहां पर इसकी एडिशन सेटिंग में तो देख सकते हैं तो उसके बाद यहां पर देख सकते हैं तच सेंसिट देख सकते हैं मेने एक्स्ट्रीम पर कर है यहां पर एम करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं थोड़ चांड fi Julius생 डिक्ता है कोई बी गीम देंगे आप थो ढडर कि Came 5 लेकिन मॉडयेट करेगे तो तो र बढ़िया यह देख सकते हैं, श्ट्रॉंग किया तो थोड़ा और पंचियर कलर्स देखने को मिल रहे हैं और एक्स्टीम में कर दिया तो और कमाल के कलर्स देखने को मिलते हैं पबजी गेंपले के दोरान, जैसे कि आपको पता हुगा कि हमारे Redmi K20 Pro डिवाइस में पबजी HDR सेटिंग पे चलता है, HDR सेटिंग और Extreme Graphics पे चलता है तो वहां पे आपको काफी कमाल का experience मिल जाएगा काफी बढ़िया डायनमिक रेंज मिलती है आपको इस गेंपले के दोरान और बहुत कमाल की details और frame rate देखने को मिल जाते हैं और यहां पे gameplay के दोरान अगर आप इस तरफ स्वाइप करेंगे तो देख सकते हैं यहां पे आपको काफी details मिल जाती है और apps को भी आप access कर सकते हैं और screen recording यहीं से enable कर सकते हैं, इसके shot capture कर सकते हैं और साथ में आप यहां पे देख सकते हैं कि game के दोरान आपका fps क्या है जो आप gameplay कर रहे हैं उसमें कितने fps आपको मिल रहे हैं वह भी information आपको यहां पे देख जाएगी और साथ में अगर हम सिलते हैं इसके screen recorder app के अंदर तो यहां पे अगर आप इसकी settings भी जाते हैं तो यहां पे आप सब कुस कस्टमाइज कर सकते हैं resolution, video quality, orientation और sound source option मिल जाता है यहां पे आपको 3 options मिलते हैं, mute करने का, यानि कि कोई भी sound record ना करे mic का, जिसमें कि mic का sound record होगा, आपका भी sound record होगा और साथ मिहां पे system sound option मिल जाता है, यानि कि अगर आप game play कर रहे हैं PUBG का, और चाहते हैं कि सिस्टम sound record हो, जो आप बोल रहे हैं वो सब कुछ ना record हो तो भीया, system sound all option आप enable कर सकते हैं, और gun shots और बाकी सब कुछ इक दम properly record होगा, और उसे आप सीधे YouTube के अंदर भी upload कर सकते हैं और ये screen recording को support करता है, अपको 60 fps, तो यहां से आप 60 fps को भी set कर सकते हैं अगर आपको बहुत ही बढ़िया, smooth video recording चेहें तो तो guys, यह थी Redmi K20 Pro device के कुछ कमाल के tips and tricks, कुछ कमाल के features इन में से कुछ features शायद आपको पता रहे हैं, जो Xiaomi में आते हैं by default लेकिन हो सकता है कुछ features आपको ना पता रहे हैं और बाकी अगर आपको कोई और tips and tricks पता हैं इस device से लेटर तो वह भी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं तो अगर आपको ये वीडियो helpful लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें झालाओर रहे हैं